नमस्कार मैं हूँ अंकूर और आप देख रहे हैं सत्तिहिंदी.com सत्तिहिंदी का एप डाउनलोड करने के लिए डिस्क्रिप्शन में जाईए वहाँ पे आपको एक लिंक मिलेगा जहां से आप डाउनलोड कर सकते हैं अब एक नज़र डालेते हैं अब तक की सुर्खियों चीन के साथ सीमा विबात को लेकर डिसंगेंजमेंट पर इतने सवाल खड़े हुए कि अब रक्षा मंतराले को फिर से सफाई देनी पड़ी है इसने कहा है कि समझोते में भारत ने कोई भी शेत्र नहीं होया है पैंगॉंग सो में वर्तमान में जारी डिसंगेंजमेंट के फिंगर चार पर नहीं यही कारण है कि भारत ने चीन के साथ वर्तमान हालात में भी फिंगर आठ तक गश्त का अधिकार बनाये रखा है पैंगॉंग सो के उत्तरी तड़ पर दोनों पक्षों के स्थाई पोस्ट पहले से ही हैं भारतिय पक्ष में ये फिंगर तीन के पास धन्सिंग थापा पोस्ट है और फिंगर आठ के पूर्व में चीनी है वर्तमान समझोते में दोनों पक्षों द्वारा फॉर्वर्ड की तैनाती को रोकने और इस्थाई पोस्टों पर तैनाती जारी रखने का प्रापधान है भारत ने समझोते के परणाम सरूप किसी भी शेत्र को नहीं खोया है लद्दाक में चीनी घुसपैट को लेकर मोधी सरकार पर बीते एक साल से हमलावर कॉंग्रेस सांसत राहूल गांधी ने शुकुरबार को एक बार फिर सरकार को निशाने पर लिया है राहूल ने नई दिली में कॉंग्रेस मुख्याले में आयोजि की जिम्मेदारी है कि वे हिंदुस्तान की सीमाओं की रक्षा करें लेकिन उन्होंने इसे नहीं निभाया राहूल ने कहा कि चीन के साथ जो हमारी बादचीत की पोजिशन थी स्टेटस को एंटी 2020 उसे सरकार भूल गई कॉंग्रेस सांसद ने कहा ये पूरी तरह कायरता है प्रदानमंत्री मोधी कायर है और वे चीन के सामने खड़े नहीं हो सकते हैं राहुल ने कहा कि मोदी सेंगों की शाहदत के साथ धोखा कर रहे हैं और हिंदुस्तान का कोई भी व्यक्ते इसे सुईकार नहीं करेगा। उन्होंने कहा कि सरकार को उनके सवालों के जवाब देने चाहिए। राहुल ने कहा कि हमारी सेना, नेवी, एरफोर्स चीन के सामने खड़े होने के लिए तयार है लेकिन प्रधानमंत्री मोदी इसके लिए तयार नहीं है। राहुल ने कहा कि सरकार को किसानों को तुरंत रद करना चाहिए, उन्होंने कहा कि सरकार किसानों से उनकी जमीन उनका भवेश चीन रही है। प्रधानमंत्री मोदी की लोगप्रिता के लिए विपक्षियों के खिलाफ गंदी भाषा का इस्तमाल करने के लिए बीजेपी, आईटी सेल और प्येमो की प्रयासों की जांच करेगी। बजच पर जबाब देते हुए वित्वमंत्री निर्मला सितारमन ने राजसवा में कॉंग्रेस को घेरा है। वित्वमंत्री ने कॉंग्रेस पर तंजखस्ति को कहा कि हमारी योजनाओं का लाब सभी गरीबों, मध्यमवर्गियों को मिल रहा है ना कि दामाद को। इसके साथ ही उन्होंने कहा कि विपक्ष की आदत बन गई है इस तरीके से तथ्यों को पेश करना कि कुछ नहीं किया प्रात्मिक स्वास्ते केंद्रों पर डेटा की जो एंट्री हुई है उसमें ना तो मोबाइल नंबर और ना ही पता मैच कर रहा है और बहुत सारे मोबाइल नंबर फर्जी साबित हुए है एक मोबाइल नंबर में तो 00 ही लिखा है इसी मुद्दे को RJD की नेता मनो ज्जा जिसवा में भाषन के दोरान ही TMC को छोड़ने का एलान कर दिया त्रिवेदी ने इस दोरान ममता सरकार को कटगरे में भी खड़ा किया कहा जा रहा है कि त्रिवेदी जल्द ही BJP में शामिल हो सकते हैं BJP के राष्टिय महासचिब और पश्यमंगाल में पार्टी के प्रभारी कैलाश विजयवर्गिय ने कहा है कि अगर त्रिवेदी BJP में आते हैं तो उनका स्वागत करेंगे दिल्ली के मंगोलपुरी इलाके में हुई 25 वर्षिय युवक रिंकु शर्मा की हत्या के मामले ने तूल पकड़ लिया है रिंकु की कुछ लड़कों ने एक जन्म दिन की पार्टी में हुई बहस के बाद चाकु मार कर हत्या कर दी पुलिस ने पांचो आरोप्यों को गरफतार कर लिया है और मामले की जाच कर रही है आरोप्यों की पहचांग जाहिद, महताब, दानिश, ताजुद्दीन और इसलाम के तौर पर हुई है रिंको शर्मा के भाई मनु शर्मा ने बताया कि वो बचरंग दल से जुड़ा हुआ था और मंगोल पुरी का हनुमान चालीसा प्रमुक था पांच अगस्त को राम मंदिर बनने के उपलक्ष में हमने इलाके में शिरी राम रैली निकाली थी तब भी हमारे साथ अन्बन हुई थी इन्होंने हमें धम की दी थी फिर मौका मिलते ही पुदबार को भाई को मार दिया हना कि पुलिस ने अभी कहा है कि हम मामले की जाच कर रहे हैं धार्मिक जैसा मामला हमारी जाच में नहीं आया है इन लोगों ने आपस में मिलकर रोहिनी में एक रेस्टरॉंट भी खोला था जिसको लेकर इनको नुकसान हुआ था इसको लेकर भी मन मुटाव था हत्या जर्म दिन पार्टी में हुई बहस के बाद की गई हलाकि घटना पर राजनीती शुरू हो गई है और हत्या को धार्मिक एंगल देने के भी प्रयास हो रहे है दिल्ली बीजेपी के अद्धक्ष आदेश गुपता ने कहा कि देश की राजधानी में हुई घटना से मन अत्यांत दुखी है श्री राम मंदिर हेतु समर्पन निधी एकत्र करने पर एक युवक की विशेश समदाय द्वारा हत्या कर दी गई मैं इसकी कड़ी शब्दों में निंदा करता हूँ पर दिल्ली पुलिस से दोशियों के खिलाफ सक्थ से सक्थ कारवाई की मांग करता हूँ वहीं आबाद्मी पार्टी ने कहा कि जिनों नी भी ये किया है उन्हें सक्थ सक्थ सजा होनी चाहिए उन्हें जेल में डाला चाहिए और हिंदोस्तान के कानून में जो भी सबसे कठिन धारा है उसके हिसाब से करवाई होनी चाहिए लेकिन इसे सामपरदायक रंग ना दि कॉंग्रेस के वरिष्ट नेता मल्यकार जुन खडगे राजिसवा में व्यपक्ष के नेता होंगे वैगुलाम नभी आजाद की जगए लेंगे राजिसवा से आजाद की विदाई के बाद वैपद खाली होगा उनका कारेकाल 15 फरवरी को खत्म होगा इसको लेकर कॉंग्रेस ने राजिसवा अध्यक्ष एम वैंक या नाइड़ो को पत्त्र लिखा है कि सदन में व्यपक्ष के नेता की खाली होने वाली जगए पर खडगे को नियुक्त किया जाए अमेरिका की पूर्व राश्पत्ति डोनाल्ड टरंप के खिलाफ संसंद में डेमोक्रेट्स ने टरंप के खिलाफ चलाय जारे महाव्योग को लेकर बहस पूरी कर ली है सांसनों ने ट्रम्प को कैपिटल हिल हिंसा का दोशी पताते हुए कहा कि ट्रम्प नहीं हिंसा को भढ़काया साथ ही ये भी कहा कि अगर ट्रम्प को दोशी नहीं ठेराया गया तो वै फिर से ऐसा कर सकते हैं अपना पक्ष रखते हुए डेमोक्रेट्स ने पुलिस इंटेलिजेंस अधिकारियों के अलावा दंगाईयों द्वारा कहगे शब्दों आधि का हवाला दिया वहीं शुकुरबार को टरंप की बचाओ टीम सीनेट में अपना पक्ष रखेगी अब तक के खबरों में इतना ही बाकी खबरों के लिए बने रहिए सत्तिहंदी.com के साथ सत्तिहंदी का एप डाउनलोड करें गूगल प्ले स्टोर पर